Hi friends, आप सभी का हमारे YouTube channel Excellent Coaching Classes में स्वागत है। आज अपन कक्षा दसवीं की जो अंग्रेजी है उसकी poem नंबर वन है dust of snow. Poem one dust of snow, उसके बारे में पढ़ेंगे, इसका एक्सप्लेनेशन और इसके ऊपर किस प्रकार के क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाएंगे उसके ऊपर अपन चर्चा करेंगे। तो कक्षा दस की जो अपनी बुक है फर्स्ट फ्लाइट, और उस फर्स्ट फ्लाइट का जो पोइट्री भाग है उसमें अपनी पहली poem है poem number one dust of snow. Dust of snow, और इस poem को लिखा है Robert Frost ने। तो आपको याद रखना है कि अपनी पहली poem है dust of snow और इसको लिखा है Robert Frost ने। तो Robert Frost ने लिखा है poem number one dust of snow. Poem को अपन देख लेते हैं। दो स्टेंजा है इस poem में। पहला स्टेंजा लिखा हुआ है कि the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. तो इसमें अपने को जो poem दी गई है उस poem को अपन देख लेते हैं कि किस प्रकार इस poem में अपने को इनका अर्थ समझना है। तो अपने जो poem है इस poem में दिया गया है कि the way a crow, कि जिस प्रकार एक कौवा, the way जिस तरह ए क्रो एक कौवा, शुक डाउन, शुक का अर्थ होता है हिलाना, डाउन नीचे की तरफ गिरा दी, ऑन मी मेरे ऊपर, कि जिस प्रकार एक कौवा आया और उसने हिलाकर नीचे गिरा दी, ऑन मी मेरे ऊपर, the dust of snow, dust of snow कहते हैं बर्फ की धूल। तो जिस प्रकार कवि Robert Frost कह रहा है कि जिस प्रकार एक कौवा आया और उसने हिलाकर मेरे ऊपर गिरा दी, क्या गिरा दी? The dust of snow, बर्फ की धूल, from a hemlock tree, from यानी से, ए hemlock tree, hemlock के पेड़ से। तो पहला जो स्टेंजा है उसको अगर अपन शाब्दिक अर्थ में समझें तो the way a crow, जिस प्रकार एक कौवा, शुक डाउन जिसने हिलाकर गिरा दी, ऑन मी मेरे ऊपर, the dust of snow बर्फ की धूल, from a hemlock tree hemlock के पेड़ से। और यहाँ hemlock जो है एक विषैला पेड़ होता है जिसके सफ़ेद पुष्प आते हैं, और यहाँ dust of snow जो है बर्फ की धूल के लिए आया है। शुक डाउन यानी हिलाना, the way यानी जिस प्रकार, क्रो यानी कौवा। तो Robert Frost पहले स्टेंजा के माध्यम से ये कहना चाहता है कि कवि जो है एक उदास मूड में, एक सैड मूड में बैठा हुआ था, तभी hemlock के पेड़ के नीचे बैठा हुआ था और तभी एक कौवा आता है और उस कौवा उस पेड़ की डाली के ऊपर बैठता है और वहाँ से जो बर्फ़ की धूल होती है वो कवि के ऊपर गिरती है। यानी कौवा आया और उसने पेड़ की डाली पर बैठा और उसने बर्फ़ की धूल को कवि के ऊपर गिरा दिया। ये इस पहला स्टेंजा का अर्थ है। दूसरे में लिखा है अपने Robert Frost ने लिखा है कि has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued.
Has given my heart, heart कहते हैं दिल, हृदय, मन। हैज गिवन, इसने दिया, my heart, मेरे हृदय को, a change of mood, change कहते हैं परिवर्तित कर दिया, मूड बदल दिया, मेरे मूड को बदल दिया, मेरे मूड को चेंज कर दिया। एंड सेव्ड, और इसने बचा लिया, सम पार्ट, कुछ भाग, ऑफ ए डे, एक दिन का कुछ भाग। और इस बर्फ की धूल के गिरने ने, बर्फ की धूल के गिरने से मेरा जो मूड है, मेरी जो मनोस्थिति है, मूड का अर्थ है यहाँ मनोस्थिति से है, जो मेरी जो मनोस्थिति है वह बदल गई। और एंड सेव्ड, और मैंने बचा लिया, सम पार्ट, कुछ भाग, ऑफ ए डे, एक दिन का, I had rued, जिसको मैं बिता दिया था, जिसके ऊपर मैंने पछतावा करते हुए उस पूरी दिन को बिता लिया था, उस दिन का कुछ भाग मैंने बचा लिया। तो कहने का भावार्थ यहाँ है कि कवि जो है उदास मूड में बैठा हुआ था, वह पछतावा कर रहा था और तभी एक कौवा आता है और hemlock के पेड़ के ऊपर बैठ, डाली के ऊपर बैठता है और वहाँ से बर्फ़ की धूल को गिराता है। और बर्फ़ की धूल को गिराने से कवि का जो मूड है एकदम चेंज हो जाता है, वह आशावादी बन जाता है और वह जो है एक प्रकार का जो उसका जो समय जो पछतावे में जा रहा था उस समय को वापस वो बदलना चाहता है और वो एक आशावादी बनकर कुछ काम करने के लिए प्रोत्साहित होता है, प्रेरित होता है। तो इस कविता का मेन सार यही है कि हमारे जीवन में भी कभी-कभी ऐसी कुछ घटनाएँ होती है, सामान्य घटनाएँ होती है जो हमारा मूड परिवर्तित कर देती है, हमारे मन को परिवर्तित कर देती है। अब देखते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाएँगे। परीक्षा में पोइट्री पर आपके दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो आपको एक स्टेंजा दे दिया जाता है और उसके ऊपर दो क्वेश्चन दिए जाते हैं, उनका आंसर लिखना है। और दूसरा पोइट्री पर आधारित डायरेक्ट क्वेश्चन दिया जाता है, उसका उत्तर लिखना होता है। पिछले वर्षों के जो एग्ज़ाम होते थे उसमें रेफरेंस विथ एक्सप्लेनेशन और कॉन्टेक्स्ट आपको लिखना होता था, लेकिन इस वर्ष से आपके बोर्ड का जो परीक्षा है उसमें इस प्रकार का प्रश्न शामिल नहीं है। आपको सिर्फ एक स्टेंजा दे दिया जाएगा, उस स्टेंजे के ऊपर दो क्वेश्चन होंगे, उनके आंसर आपको लिखने होंगे। तो जैसा कि अपन देख लेते हैं कि इसका पहला स्टेंजा अपन को दे रखा है कि the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree, और इसके ऊपर दो क्वेश्चन दे रखे हैं। परीक्षा में प्रश्न दिया जाता है कि read the following stanza and answer the question. ठीक है, who shook down the dust of snow, पहला प्रश्न अपने को दे रखा है who shook down the dust of snow, who shook down the dust of snow. अपन इस स्टेंजा को अगर ध्यान से पढ़ें तो इसमें साफ आ रहा है the way a crow shook down on me, तो यहाँ अपना आंसर छिपा हुआ है। किसने बर्फ की धूल को किसने गिराया, किसने हिलाकर गिराया, वो शुक डाउन किसने हिलाकर गिराया, the dust of snow, बर्फ की धूल को। तो यहाँ वो वाले जितने भी प्रश्न होते हैं अपन ने उत्तर लिखना सीखा है, वो वाले प्रश्न का जो उत्तर है डायरेक्ट उत्तर वो को हटा के उसकी जगह लिखने देने से अपना उत्तर बन जाता है। तो अपने यहाँ वो की जगह अपना आंसर आ जाएगा the crow, तो अपन उत्तर लिख देंगे the crow और फिर पूरा प्रश्न ऐसे कैसे आ जाएगा, shook down the dust of snow. तो ये अपना इस स्टेंजा पर आधारित पहला क्वेश्चन था कि who shook down the dust of snow, और इसका आंसर हो जाएगा वू की जगह आ जाएगा the crow shook down the dust of snow. दूसरा क्वेश्चन इसी स्टेंजा पर आधारित है, where was the crow sitting. Where यानी कहाँ, वेयर का मतलब होता है कहाँ, डब्ल्यू एच वर्ड का आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए तभी अपन उत्तर लिख पाएंगे। Where was the crow sitting, कौवा कहाँ बैठा हुआ था। तो अपने इसमें आया है कि shook down on me the dust of snow from a hemlock tree, hemlock के पेड़ से। कौवे ने बर्फ की धूल हेमलॉक के पेड़ से गिराई है। इसका मतलब, इसका आंसर भी यही होगा कि कौवा कहाँ बैठा हुआ था, तो कौवा हेमलॉक के पेड़ पर बैठा हुआ था। तो इसका आंसर अपन यहीं से लिख देंगे कि the crow was sitting, the crow was sitting, कहाँ बैठा हुआ था, on the hemlock tree, on a hemlock tree. तो अपना उत्तर है ये, कहाँ, on a hemlock tree. Question सीधा था, where was the crow sitting, कौवा कहाँ बैठा हुआ था, और इसका आंसर हो जाएगा the crow was sitting, कौवा बैठा हुआ था on a hemlock tree, hemlock के पेड़ के ऊपर बैठा हुआ था। दो क्वेश्चन ही आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, लेकिन चूंकि प्रश्न, अ, और अलग तरीके से भी इसके ऊपर तीसरा प्रश्न भी बन सकता है, तो अब मैं तीसरा भी आपको सिर्फ अभ्यास के लिए बता रहा हूँ, लेकिन परीक्षा में सिर्फ आपको स्टेंजा पर दो क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, दो दो नंबर के होंगे। तो इसमें अपने तीसरा क्वेश्चन बनाया है कि what fell over the poet, what fell क्या गिरा, वॉट यानी क्या, फेल यानी गिरा, ओवर the poet कवि के ऊपर, कवि के ऊपर क्या गिरी, कवि के ऊपर क्या गिरा। तो इसको साफ पता पड़ा, shook down on me the dust of snow, कवि के ऊपर क्या गिरा, Dust Of Snow. तो वॉट की जगह क्या लिख देंगे अपन, the Dust Of Snow. तो इसका भी आंसर अपन लिख देंगे the dust of snow fell Giri over the poet, कवि के ऊपर। The dust of snow fell, बर्फ की धूल गिरी, ये इसका मेन आंसर हो जाएगा, the Dust Of Snow, बर्फ की धूल गिरी ओवर the poet, कवि के ऊपर। तो ये अपन ने एक परीक्षा में आपको एक स्टेंजा दिया जाता है और उसके ऊपर जो क्वेश्चन आते हैं उसमें से अपन ने एक स्टेंजा लिया, इसका दूसरा स्टेंजा और है, उसके ऊपर भी आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आपको इसी तरह से इसको हल करना है, उस पैसेज के, अ, स्टेंजा को पढ़ते हुए इसके ऊपर जो कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन दिए जाएं उनका आंसर आपको लिखना है। अब poem के ऊपर दूसरे किस प्रकार के क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाएंगे इस वर्ष 2022 की परीक्षा में, वो अपन ले लेते हैं। तो इस poem Dust Of Snow पर आधारित दूसरे क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन इसके ऊपर आधारित अपन ने लिया है। कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन जो है आपका 2 नंबर का या 3 नंबर का कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन आपको पोइट्री पर पूछा जा सकता है। तो अपन हर पोइम के क्वेश्चन ले रहे हैं। तो इस poem Dust Of Snow जो Robert Frost ने लिखी है उसका कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन में अपन ने पहला क्वेश्चन लिया है कि what is the main theme of the poem Dust Of Snow। What is the main theme, मुख्य विषय वस्तु क्या है ऑफ the poem, इस पोइम की Dust Of Snow। तो Dust Of Snow जो पोइम है उसकी मुख्य विषय वस्तु क्या है। There are some simple actions, कि कुछ ऐसे साधारण कार्य होते हैं, सिंपल एक्शंस कहते हैं साधारण कार्य, कि there are some simple actions, कि ऐसे कुछ साधारण कार्य होते हैं that leave, जो छोड़ते हैं ग्रेट, बड़ा इम्पैक्ट कहते हैं प्रभाव, जो बड़ा प्रभाव डालते हैं ऑन ह्यूमन माइंड, मानवीय मन पर। तो इसकी मेन थीम यही है कि there are some simple actions, ऐसे कुछ साधारण कार्य होते हैं। इसको अपन समझ सकते हैं कि there are some simple actions, ऐसे कुछ साधारण कार्य होते हैं that leave, जो डालते हैं, छोड़ते हैं ग्रेट इम्पैक्ट, बहुत बड़ा प्रभाव ऑन ह्यूमन माइंड, मनुष्य के मन पर। तो ऐसे कुछ साधारण कार्य होते हैं जो मनुष्य के मन पर, ह्यूमन माइंड के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव डालते हैं। और जैसा कि इस पोइम में आया है कि the falling of dust of snow, falling यानी गिरना, Dust Of Snow बर्फ की धूल का गिरना। तो बर्फ की धूल का गिरना एक सामान्य कार्य, एक सिंपल एक्शन है, और उसने पोइट के, कवि के मूड को बदल दिया, मन को परिवर्तित कर दिया। तो बहुत बड़ा प्रभाव कवि के मन पर पड़ा। वह उदासी से भरा हुआ था, वह वापस जो है अपने जीवन के प्रति आशावादी बन गया। तो एक बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। तो इसने लिखा है कि the falling of dust of snow, बर्फ की धूल का गिरना चेंजेस, बदल देता है पोइट्स मूड, पोइट की मन स्थिति को। तो इस पोइम में एक सिंपल कार्य है कि falling of dust of snow, बर्फ की धूल का गिरना चेंजेस, बदल देता है poets mind, poets mood, poets के मूड को, पोइट, कवि के मूड को, कवि पोइट्स माइंड, कवि के मन को बदल देता है। तो समझ में आ गया आपको पहला प्रश्न, what is the theme of the poem Dust Of Snow। Dust Of Snow poem की थीम क्या है, मुख्य विषय वस्तु क्या है। तो सीधा सा है कि there are some simple actions, ऐसे कुछ साधारण कार्य होते हैं that leave, जो छोड़ते हैं ग्रेट इम्पैक्ट, बहुत बड़ा प्रभाव ऑन ह्यूमन माइंड, मानव के मन पर, मनुष्य के मन पर। The falling of dust of snow, और इस पोइम में the falling of dust of snow, बर्फ की धूल का गिरना चेंजेस, बदल देता है पोइट्स मूड, कवि के मन को बदल देता है। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 2 अपना इसका दिया हुआ है कि what side of nature do crow and hemlock represent. What side of nature, प्रकृति के किस पक्ष को do crow and hemlock, कौवा और hemlock का ट्री रिप्रेजेंट यानी प्रस्तुत करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, प्रतिनिधित्व करते हैं। तो कौवा और hemlock का जो ट्री है, hemlock का पेड़ है, वो प्रकृति के किस पक्ष को प्रस्तुत करते हैं। तो इसमें लिखा हुआ है कि the crow represents, कौवा प्रस्तुत करता है the dark, dark and sorrowful side, कौवा जो है डार्क और सोरोफुल साइड को प्रस्तुत करता है। प्रकृति का जो डार्क पक्ष है, सोरोफुल पक्ष है, डार्क एंड सोरोफुल साइड। तो the crow represents the dark and sorrowful side of nature. The crow represents, कौवा प्रस्तुत करता है the dark and sorrowful sides, अंधेरे और दुख भरे पक्ष को ऑफ नेचर, प्रकृति के। फिर है the hemlock tree, hemlock का जो पेड़ है वो क्या प्रस्तुत करता है? तो the hemlock represents, hemlock का पेड़ प्रस्तुत करता है the poisonous side, विषैला पक्ष ऑफ नेचर, प्रकृति का। प्रकृति का जो खराब पक्ष है, विषैला पक्ष है, जहरीला पक्ष है, उसको प्रदर्शित करता है कौन? हेमलॉक का ट्री। तो the hemlock represents the poisonous side of nature. Hemlock का ट्री प्रकृति के जहरीले पक्ष को प्रस्तुत करता है। लेकिन इसका मेन सार यह है कि man faces both sides in his life. लेकिन मनुष्य अपने जीवन में इन दोनों चीज़ों का सामना करता है। मनुष्य के जीवन में ये दोनों चीज़ें आती है, यानी उसके जीवन में सोरोफुल जो साइड है उसका भी उसको सामना करना पड़ता है और उसकी पॉइजनस साइड है उसका भी उसको सामना करना पड़ता है। तो ये था अपना क्वेश्चन नंबर टू। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तीसरा क्वेश्चन है अपना, what is the dust of snow? बर्फ की धूल क्या है? बर्फ की धूल से आपका क्या आशय है? ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। तो सीधा सा आशय है कि the dust of snow is, बर्फ की जो धूल है वो कलेक्शन, संग्रह है ऑफ स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स, छोटे छोटे कणों का, ऑफ स्नो, बर्फ के। तो बर्फ के छोटे से छोटे कणों का जो कलेक्शन है उसको Dust Of Snow कहा गया। तो सीधा सा क्वेश्चन है, what is the dust of snow? बर्फ की धूल क्या है? तो the dust of snow is collection of smallest particles of snow. बर्फ की धूल, धूल जो है वो बर्फ के छोटे छोटे कणों का संग्रह है। तो ये तीसरा क्वेश्चन भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। इस पोएम का चौथा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा में पूछा जाता है वो इस, इस प्रकार है कि how was the mood of the poet, कवि का मूड कैसा था? हाउ से अर्थ है कैसा, हाउ यानी कैसा। तो कैसा का आंसर अपने को लिखना है कि how was the mood of the poet, कवि का मूड कैसा था बिफोर यानी पहले एंड आफ्टर यानी बाद में। बिफोर यानी पहले और आफ्टर यानी बाद में। तो कवि का मूड पहले कैसा था एंड आफ्टर यानी बाद में कैसा था? फॉलिंग ऑफ स्नो डस्ट, बर्फ की धूल के गिरने से। तो सीधा सा क्वेश्चन हो गया कि बर्फ की धूल के गिरने से पहले और बाद में कवि का मूड कैसा था। तो इसका आंसर अपन लिखने हैं कि before the falling of snow dust, before यानी पहले, the falling of snow dust, बर्फ की धूल के गिरने से पहले, the poet was, कवि था, इन सैड मूड, उदास मूड में था। तो बर्फ की धूल के गिरने से पहले कवि का मूड कैसा था? तो the poet was in sad mood. ये इसका मेन आंसर है कि before the falling of snow dust, बर्फ की धूल के गिरने से पहले the poet was in sad mood, उदास मन में था, उदास मूड में था। तो बर्फ की धूल के गिरने से पहले कवि उदास मूड में था, सैड, इन सैड मूड, ये इसका मेन आंसर है। दूसरा, इसका भाग दूसरा है कि after the falling of snow dust, बर्फ की धूल के गिरने के बाद द पोइट्स मूड चेंज्ड, कवि का मन बदल गया, मूड चेंज्ड, मनोस्थिति बदल गई। द पोइट्स मूड चेंज्ड, कवि की मनोस्थिति बदल गई। ही बिकेम, वह हो गया, हैप्पी, प्रसन्न एंड चीयरफुल, उल्लास के साथ खुश हो गया, वह प्रसन्न हो गया, वह खुश हो गया। यानी उसका जो उदासी भरा जो मूड था, उसका सैड जो मूड था, वो हैप्पी एंड चीयरफुल हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो इन चारों क्वेश्चन में से आपको परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो पोइट्री के ऊपर आपके दो तरह के क्वेश्चन आएंगे, पहले भी मैं बता चुका हूँ। एक तो आपका स्टेंजा आएगा, उस स्टेंजा के ऊपर दो क्वेश्चन आएंगे, उसका आंसर लिखना होगा। या आपको कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन में डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, जिसमें अपन ने इन चार जो क्वेश्चन है इस poem के लिए हैं, the dust of snow जो Robert Frost ने लिखी है, इसके चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अपन ने लिया है। तो इनको आप याद करें, इनका अभ्यास करें, इनको लिखें और हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल Excellent Coaching Classes को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। पुनः मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.